कि आपके नाम से पूरे विश्व में वाहवा कर रहे हो लोग कुछ फल नहीं देखा सुखी भी नहीं हो सकते हैं सुखी का सुखी तभी होंगे जब भगवान का हम इस्मर्ण करेंगे उनके नाम का उच्चारन करेंगे हरे नाम इवकिव लम कल जुए आब्रम प्रियंत सर्वत्रम सर्व माया मयं जगत सारा जगत माया स्वरूप से है चीटी से लेके ब्रह्मा तक माया यानि ब्रह्म इलूजरी पॉटेंशी आफ लौड स्रीकृष्ण यह सब माया है काचायाम विश्मरिताम रत्नाम काचो के टुकडे के बदले आप असली हीरे को भूल रहे हैं छोड रहे हैं पस्तान पड़ेगा हीरा क्या है हरेरनाम एव केवलम हरेरनाम एव केवलम मदुरम मदुरे भ्योपी मंगले भ्योपी मंगलम हरेरनाम एव केवलम हरेरनाम एव केवलम हरी का नाम ही आप अति मंगल कारी है मंगल कारने वालों में अतिमांगल करता भवान स्री कृश्न का नाम है भज़ो स्री कृष्णा लाओ स्री कृष्णा को नाम रे जो कोई स्री कृष्णा बोले वो है मेरे प्राण रे चैतन महाप्रोजी गारें सडकों पर गाओं में गलियों में कहो स्री कृष्णा अरे मेरे भाई कृष्ण कहो कहो स्री कृष्णा लाओ स्री कृष्णा कृष्णा नाम लो भजो स्री कृष्णा को नाम रे कृष्णा नाम का बजन करो करो जब करो गीर्टन करो जो कोई स्री क्रृष्ना बोले मेरे प्राण रहे जो थो-कोई एक बार भी मुख से कृष्ण बोले ऑं मेरे आंके गले लग जाये मेरा प्राण सरूप है कृष्ण कहो तुम्हारा कल्यान होगा तो नुक्त हो जाओगे एक एक बार कृष्ण कहने से संभभ यदि तनमन से एक बार भी कृष्ण कहें वो भी आपको दुर गती से बचा सकते हैं सुगती मिल सकती है बड़े से बड़े खतरनाक मोर से आप बच सकते हैं एक बार कृष्ण कहने से तो अजयामिल का उद्धार हो गया एक बार कहा था नारायन एक बार कहा था लिन तनमन धन से कहा था असाय रूप में कहा था कि गोविंद मृत्यू सामने खड़ी है रक्षा करने नारायन एक बार नारायन उच्चारन करने से अंत्मता सुगता नारायन के धाम में चले गए अजयामिल मापापी अजयामिल एक बार कहो स्री कृष्णा यमयम वापी स्मरंभावम्ट यत्यन्ते कले वरं तम तमेवेती कांते यो तदास हे अर्जुन, मरते समय ये प्राणी, जिन जिन भावों का इस्मरन करता है, उनमें ही चला जाता है, अंत मता सोगत, अंत में आपकी बुद्धी, आपकी कॉंशियसनेस, आपकी भावना कहां परिष्थर हुई है, वो जगे आपको मिल जाती है, गुरु ग्रंत साहिब में भी इसका वरण किया है, जिक्र किया है, कि अंत समय नारायन सुमरे, ऐसी चिन्ता में जो मरे, तो उसको नारायन मिल जाते हैं, जहां जिसको आप सुमरोगे, वो ही आपको मिल जाएगा, अंत समय, तो कोई सोचे कि अंत समय में जो अभ्यास किया होगा, वो ही अंत समय में आपके सामने होगा, आपने पत्नी से जीवन भर अच्चन्त प्रेम किया है, कि मेरी पत्नी, मेरी पत्नी, मेरी पत्नी, मेरी देव, तो पत्नी ही यादा आएगे अंत समय, नारायन नहीं, इसका मतलब मैं यह नहीं कह रहा है, कि आप पत्नी से प्रेम नहीं करो, नहीं पत्नी के हिर्दे में भी नारायन बिराजमान है ऐसे जानकर कि पत्नी को भी प्रेम करो अपने कुटे को भी प्रेम करो अपने बेटे को भी प्रेम करो यही जानकर अपने पौदों को भी प्रेम करो किसी दूसरे जानवरों को भी प्रेम करो कि सब के इरदय में नारायन है तो अंत समय में नारायन की इस्मृति आपकी ताजा बनी रहेगी फिर आप समझाएंगे कि नारायन ही सब कुछ है सर्वे सर्वा तो अंत समय में मुझे नारायन का हिस्मृति करना चाहिए तो तब आप कह सकते हैं अजामिल की तरह कि नारायन तो आप नारायन के धाम में जाएंगे नारायन को प्राप्त कर लेंगे इसलिए भगवान स्रीकृष्ण ने ये इस लोग दूसरे अध्याय में कहा यम्यम वापी इस्मरम भावम त्यजित त्यंते कलेवरम तम तमय वैती कौंते सदात अध्भाव वाविता हे कुंति नंदन अंत्समय में ये प्राणी जिन जिन का भी इस्मर्ण करता है जिन भाव में होता है उनको ही ये प्राप्त हो जाता है कहती कि अंत्समय में अपनी जमा की हुई संपत्ति प्रॉपर्टी धन बैंक मेलेंस याद आ रहा हो और सरी चूट गया हो तो उसको प्राप्त करने के लिए भी कोबरा की योनी मिलती है गरूर प्रॉण भी इसका प्रमान देता है नाग बन के भी आदमी नाग बन के भी उस प्रॉपर्टी का पहरा देता है उस धन का प्रहरा देता है उसके धन की इच्छा में रहता है कि यह मेरा धन है यह सत्य है भागवान को याद करना चाहिए उनको धन्वाद देना चाहिए प्रतेक कदम पर उनके दर्शन करने चाहिए सर्वत्र वही है सब जहें समाय हुए इदा ओमनी प्रिजेंट अलफा एंड ओमेगा ओमनी साइंट ओमनी पोटेंस वही है सर्वत्र उन्हीं की शक्ति है कण कण में उनकी शक्ति है जिस कण से अनुबम बनता है वो कण के अंदर भी उनकी शक्ति है वो विद्यमाने शक्ती सरूप से सर्वत्र वो है हरी हमारे हमेश हरदम हरेक सह में जलक रहे हैं जो उनको गुलशन में जाकर देका हरेक गुल में महक रहे हैं फूलों में उनी की खुशुग है यह धर्ती में गंद भगवान की है भगवान की याद दिलाती है जलका स्वाद भगवान की याद दिलाता है अगने जलका स्वाद भगवान की याद दिलाता है